नमस्कार दोस्तों, चैनल में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप अपने गांव या अपने शहर का वोटर लिस्ट निकाल सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक देखिए और इस वीडियो में मैं आप सभी को स्टेप बाय स्टेप समझाने की कोशिश करूंगा। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी को बता देना चाहता हूं कि दोस्तों, अगर ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलें और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के नीचे ये सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, इस पर क्लिक करके आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आप सभी को मेनू पे क्लिक करना है और क्रोम ब्राउज़र पे चले जाना है। यहाँ पे जाने के बाद दोस्तों आप सभी को सर्च करना है वोटर लिस्ट 2017। तो चलिए हम लिखते हैं वोटर लिस्ट लिस्ट 2017 और फिर दोस्तों अपने प्रदेश का नाम। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आप सभी को दो राज्यों का कैसे निकालते हैं वोटर लिस्ट ये बताने वाला हूँ। सबसे पहले मैं आप सभी को बताऊँगा यूपी का, फिर उसके बाद दोस्तों मध्य प्रदेश का। तो दोस्तों सबसे पहले मैंने यहाँ पे यूपी सर्च कर दिया। दोस्तों अगर आप महाराष्ट्र में रह रहे हैं तो 2017 लिखने के बाद स्पेस देने के बाद दोस्तों एमएच कर दें। अगर आप दिल्ली में रह रहे हैं तो डीएल कर दें। छत्तीसगढ़ में रह रहे हैं दोस्तों तो सीजी कर दें। ठीक है दोस्तों, फिर इसके बाद दोस्तों सर्च करने के बाद सबसे पहला वाला ऑप्शन पे आप सभी को क्लिक करना है। तो चलिए हम क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद दोस्तों इमेज स्क्रीन जो है कुछ इस तरह से दिखेगी और इसको आप डबल फिंगर का यूज़ करके जूम कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है। तो चलिए हम अपनी ज़िला सेलेक्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे मैं गाजीपुर सेलेक्ट कर देता हूँ दोस्तों। फिर दोस्तों यहाँ पे क्षेत्र सेलेक्ट करने को बोल रहा है, तो चलिए मैं कुछ भी सेलेक्ट कर देता हूँ। सैदपुर मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर दिया और फिर दोस्तों यहाँ पे सो पे क्लिक करना है। तो चलिए यहाँ पे हम सो पे क्लिक कर देते हैं। दोस्तों डबल फिंगर का यूज़ करके फिर आप इसको जूम करिए और यहाँ पे दोस्तों आप सभी को मतदान केंद्र दिख रहे होंगे। ये दोस्तों इस क्षेत्र में होने वाले मतदान केंद्र है दोस्तों, जितने भी मतदान केंद्र है दोस्तों ये हैं। अगर दोस्तों इनमें से अगर आपका कोई भी मतदान केंद्र नहीं दिखता, पोलिंग बूथ नहीं है दोस्तों, तो आप यहाँ पे बगल में आइए और यहाँ पे दोस्तों आप सभी को नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा। आप नेक्स्ट करके पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पाँचवा, छठवां नेक्स्ट करके दोस्तों आप अपने मतदान केंद्र को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मैं उदाहरण के रूप में यहाँ पे कोठर कोठरी को ले लेता हूँ दोस्तों। तो इसके बगल में आइए आप और दोस्तों यहाँ पे क्लिक करिए। ठीक है, तो चलिए मैं एक बार फिर से देख लेता हूँ कि मैं सही क्लिक कर रहा हूँ कि नहीं। हाँ दोस्तों यहाँ पे सही क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप सभी को यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आता होगा, तो यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक कर दीजिए। जैसे ही क्लिक करेंगे तो एक पीडीएफ डाउनलोड होके आप ऑटोमेटिक आपके मोबाइल पर खुल जाएगी और फिर उसको नीचे जाएंगे दोस्तों तो यहाँ पे आप सभी को वोटर लिस्ट दिखने लगेगी। उस मतदान केंद्र में, उस गांव या उस शहर में दोस्तों कितनी वोटर लिस्ट है और कितने वोटर हैं दोस्तों, ये पूरी जानकारी आप सभी को यहाँ पर देखने को मिल सकती है। तो चलिए दोस्तों अब मैं बता देता हूँ मध्य प्रदेश का कैसे निकालते हैं। तो यहाँ पे नया टैब ले लेता हूँ दोस्तों। यहाँ पे आप सभी को वही सर्च करना है जो मैं आप सभी को बता रहा हूँ। तो चलिए मैं फिर से आप सभी को बता देता हूँ, वोटर लिस्ट 2017।
और फिर यहाँ पे अपने प्रदेश का नाम। तो इस बार मैं मध्य प्रदेश का सिलेक्ट करने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे एमपी मैंने सेलेक्ट कर लिया, एमपी लिख दिया। अगर दोस्तों आप महाराष्ट्र में रह रहे हैं तो एमएच लिख सकते हैं, जैसा कि मैं आप सभी को बताया था। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहला वाला ऑप्शन को यहाँ पर भी क्लिक करना है। चलिए मैं क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों डबल फिंगर का यूज़ करके यहाँ पे वोटर लिस्ट फाइनल पे क्लिक कर देता हूँ। और दोस्तों जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे डबल फिंगर का यूज़ करके फिर आपको डिस्ट्रिक्ट और अपना क्षेत्र सेलेक्ट करना है। तो चलिए मैंने यहाँ पे अपना ज़िला सेलेक्ट कर लेता हूँ उमरिया, और फिर यहाँ पे क्षेत्र दोस्तों फिर डबल फिंगर का यूज़ करके यहाँ पे क्षेत्र सेलेक्ट कर लेता हूँ मानपुर। ठीक है दोस्तों, जैसे ही आप सेलेक्ट करेंगे तो ऑटोमेटिक दोस्तों यहाँ पे मतदान केंद्र के नाम जो है यहाँ पे शो होने लगेंगे। अगर दोस्तों आपको यहाँ पे ऊपर नीचे से आप इसको ऊपर नीचे कर सकते हैं और अपना मतदान केंद्र सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे बगल में आप सभी को क्लिक कर देना है जो भी आपका मतदान केंद्र हो। तो जैसे कि दोस्तों यहाँ पे मैं उदाहरण के रूप में यहाँ पे दोस्तों बचहा का निकालना चाहता हूँ, तो चलिए दोस्तों बचहा का निकाल लेता हूँ मैं यहाँ पे क्लिक करके। तो दोस्तों यहाँ पर भी ऑटोमेटिक पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगी और ये डाउनलोड होने के बाद देखिए जैसे कि यहाँ पे डाउनलोडिंग हो रही है दोस्तों, डाउनलोडिंग होने के बाद ऑटोमेटिक खुल जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पे हमने निकाला था बचहा का, यहाँ पे पढ़ सकते हो आप। और दोस्तों यहाँ पे जैसे ही नीचे आएंगे तो दोस्तों यहाँ पे आप सभी को वोटर लिस्ट की जानकारी मिलेगी, कितने वोटर यहाँ पे उपलब्ध है, कितने लोगों का नाम यहाँ पे जुड़ा हुआ है और वोटर लिस्ट की आप यहाँ से जानकारी निकाल सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप किसी भी प्रदेश, किसी भी राज्य या किसी भी गांव या किसी भी शहर या किसी भी ज़िले का आप वोटर लिस्ट निकाल सकते हैं। आपको पता होना चाहिए कि आप किस राज्य में रह रहे हैं, किस ज़िले में हैं, किस मतदान केंद्र में आते हैं। दोस्तों इस तरीके से आप अपने मोबाइल के ज़रिए अपने मोबाइल पर वोटर लिस्ट निकाल सकते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलें और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के नीचे दोस्तों सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद, जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।